गुड मॉन्यू दियर स्टूडेंट आएम शार्दा प्रसाद असिस्टेंट प्रोफिसर फ्राम मेकनिकल डिपार्टमेंट भारती कॉलेज आफ इंजिनिरिंग अड टेक्नोलोजी आज का टॉपिक है डिप्नमा स्फिया फिफ से में मेकनिकल में यह हमारा टंकेटेट कॉनि पिवेड बेरिंग पर 20 किलन्यूटन का अक्षिय भार लग रहा है संकू कोण 120 डिगरी है तथा अभिलम दाप की तिवता यानि इंटेंसिटी आफ नॉर्मल प्रेसर 0.3 न्यूटन पर अमेम स्क्वार है बाय व्यास आंत्रिक व्यास का तुलना दुगना है यदि साफ्ट 250 आर्पियम पर घुम रही है तो घर्षण गुड़ांग 0.15 मान लिया जाए तो ग्याद की जिए बेरिंग की सता के आंत्रिक एवां बाय तिर जाए सेकंड घर्षण में सोचित सकती अधर एक समान इसमें एक समान यूनिफार्म के लिए निकालना है वेल्यू तो कुशन म पहले पढ़ लेते हैं गिवन डाटर 20 किलोनोटन आपको अक्षी है बहार दिया हुआ डबलू तो किलोनोटन को चेंज कर लेंगे 20 इंटू 10 दिक पावर 3 न्यूटन 2 अल्फा आपको 120 डिग्री है यानि उसको अर्ध संकू कूर्ण होगा अल्फा इकॉल तो 60 डिग्री म्यू पी दिया हुआ है अभिलम की तिवता स्मॉल पी अन तो 0.3 न्यूटन पार अमेम स्कॉर कैपिटल अन है तो 50 डिग्री है घंशन गुडांक म्यू इकॉल तो 0.15 तो यह कोशन में यहां तक दिया हुआ अब बेरिंग की आंत्रीक एवं बाय तिज्जा है अमाना की R1 वा R2 बाय बेरिंग की आंत्रीक तिज्जा है R1 इकॉल तो 2R21 कोशन में दिया हुआ था अभिलम बदाप की तिविता PN is equal to capital W divided by pi R1 का square minus R2 का square तो यहां पे 0.3 की value रखेंगे 10 into 10 to the power 3 W की value और R1 की जगा क्या रखेंगे 2R2 का square minus R2 का square तो यहां से value को निकालके solve कर लेंगे और उसका आएगा 2.213 divided by R2 का square इससे solve करने बाद R2 का square equal to 7.07 into 10 to the power 3 R2 equal to 84 mm आएगा तो R2 की value को यहां put up करेंगे तो R1 आएगा 168 में आएगा यदि घर्षन को सोचिश सकती एक समान दाप के लिए घर्षन एठन आगुन T is equal to 2 by 3 mu into w को से कलफा R1 का cube minus R2 का cube minus R1 का square minus R2 का square तो T is equal to 2 by 3 0.15 into 20 into 10 to the power 3 को से कलफा 168 का square minus 84 का cube 168 का cube minus 84 का cube 168 का square minus 84 का square तो T के value solve करने आएगा 45,45,640 Nm तो इसको solve करेंगे तो 452.64 Nm तो घर्षन में सोची सकती निकालने के लिए capital P equal to 2 by Nt by 60 तो 2 by 250 into 452.64 divided by 60 तो 11,884 किलो वाट आएगा सेकंड कोश्चन देखते हैं थ्रस्ट बेरिंग से अब थ्रस्ट बेरिंग के संपर्क तल के बाई एम आंत्री क्विक्रम व्यास क्रम से 300-200 mm है संपूर्ण अक्ची भार संपूर्ण अक्ची भार 75 किलो न्यूटन और दाप की त्रिवता 300 किलो न्यूटन पर mm2 साफ 400 RPM पर घुमती है घर्चन गुडांक 0.1 तथा दाप की त्रिवता एक समान मानकर घर्चन के कारण सकती में होने वाली हानी ग्यात कीजिए बेरिंग के लिए आवश्यक कालोरों की संख्या भी ग्यात कीजिए दिया गया है संपर्क तल का बाय व्यास D1 इकल टू 300 mm याने 0.3 मीटर तल की बाय तेजिया R1 इकल टू 0.15 मीटर संपर्क तल का आंतरिक व्यास D2 इकल टू 200 mm 0.2 मीटर तल की आंतरिक तेजिया R2 इकल टू 0.1 मीटर तो संपूर्ण भार कैपिटल डब्ली इकल टू 75 किलोटर कोश्चन में दिया हुआ था इसको हम न्यूटर में चेंज करेंगे 75 इंटू 10.3 न्यूटर मी इकल टू 0.1 N इकल टू 400 रपीम और प्रेशर है 300 इंटू 10.3 न्यूटर पर मीटर स्कोयर जब दाव की तेवता एक समान मान कर घंटी इकल टू 2 बाइ 3 मू डबलू R1 का क्यू मैनस R2 का क्यू R1 का स्कोयर मैनस R2 का स्कोयर 2 बाइ 3 मू 0.1 इंटू 75 इंटू 10.3 तो 0.15 का क्यू माइनस 0.1 का क्यू 0.15 का क्यू माइनस 0.1 तो 5000 इंटू 0.262 1310 न्यूटर मीटर और सक्ती मेहानी 2.90 बाइ 60 2 पाइ इंटू 400 इंटू 1310 डिवाइड बाइ 60 14,883 वाट 454.873 कीलो वाट में चेंज कर देए तो भार प्रती कॉळर स्मॉल पी पाइ आरवन का स्कोयर माइनस R2 का स्कोयर तो 300 इंटू 10 डिवाइड इंटू 10 डिवाइड इंटू पाइ 0.15 का स्कोयर माइनस 0.1 का स्कोयर तो 11,000 7,802 न्यूटन कालोरो की संक्या कैप्टल डबलू भार पती कॉलर 75 इंटू 10.3 ग्यारजा सासिक्या 6.3697 ये हमारा कॉलोरो की संक्या 6 आएगी नेक्स्ट कोशन है मेरी इंजन में लगे प्रोपेलर साफ्ट में लगे गए कई कॉलरों पर थ्रस्ट लिया जाता है साफ्ट का प्रणोद याने डबलू 210 किलो न्यूटन है और गती C आर्पीम है घर्षण गुडांग का मान जे 0.05 मान लिए तथा दाप की तेविता एक समान एवं 0.3 न्यूटन पर अमेम स्क्वार लिजिए काल्दो का बाहे व्यास ग्यात कीजिए तथा काल्दो की आवस्चक संख्या भी ग्यात कीजिए यदि घर्षण में सक्ती हानी 16 किलो आर्ट मान लिए जाए दिया गया साफ्ट का व्यास डीज इकल टू 0.3 मीटर यदि तेज्या आर्टू इकल टू 0.15 मीटर प्रणो डबलू इकल टू 210 किलो न्यूटन 210 इंटू 10.3 न्यूटन एन इकल टू 80 आर्पियम घर्षण गुडांग 0.05 दाप की तेविता स्माल पी 0.3 न्यूटन पर अम घर्षण में सकती हानी 16 किलोट 16 इंटू 10.3 वाट घर्षण में सकती हानी स्माल पी 2 पाई एंटी बाई 60 16 इंटू 10.3 2 पाई 80 इंटू T दिवाइड बाई 60 तो T की वैलू आएगी सॉल्ट करने के बाद 1910 न्यूटन मीटर कॉल्डो का बाई वियास D1 इक्वाल टू कॉल्डो का बाई वियास 2R1 एक समाल प्रेशर के लिए कून घर्षण एठन आगून याने T इक्वाल टू निकालना पड़ेगा 2 बाई 3 मीव डबलू R1 का क्यू माइनस R2 का क्यू डिवाइड बाई R1 का स्क्यार माइनस R2 का स् वैलू पूट अप करेंगे 1910 इस इक्वाल टू बाई 3 मीव है आपका 0.05 और डबलू है आपका 210 210 इंटू टैन डिव पाउर 3 210 इंटू टैन डिव पाउर 3 R1 माइनस R2 ब्रेकट में R1 का स्क्यार प्लस R2 का स्क्यार R1 इंटू R2 फिर नीचे में R1 माइनस R2 का स्क्यार का फॉर्मला लिखाएंगे यह प्लस B और यह पे A माइनस B का स्क्यार तो R1 फ्रेकर डिव फ्री में 0.12 इसको चाहएंगे प्लस 0.5 R1 तो R1 प्लस 0.15 तो इसको solve करने के बाद आएगा 1910 इंटो R1 प्लस 0.15 इक्वाल टू 7000 R1 का square मैनस 0.5 R1 प्लस 0.225 तो यहां पर R1 को solve करने के बाद एक quadratic equation बनेगा R1 का square minus 0.123 R1 minus 0.0175 is equal to 0 इस समी करन को solve करने के बिए R1 is equal to 0.123 plus minus root over 0.13 square 4 into 0.0175 R1 is equal to 0.123 plus minus 0.291 divided by 2 अब धनात्मा क्रिचिन लेने पर R1 is equal to 0.20736 मीटर 207.36 और D1 is equal to 2R1 2 is equal to 2 into 207.36 तो 414.72 कालो की संक्या N equal to कालो की आवस्यक संक्या दाप्ते विता equal to P तो P is equal to capital W N into pi R1 का square minus R2 का square तो 0.3 210 into 10.3 N pi 207.36 का square minus 150 का square R2 की जगा 0.15 मीटर यहने उसको 150 mm रखने पर 0.3 is equal to 0.3 0.26 divided by N N equal to 3.26 divided by 0.3 10.8 N is equal to आईगा आपका 11 तो यहाँ पर कालो की संक्या हमारी 11 होती है तो इस तरीके से हम different type के question देखे हैं truncated type का conical type का thrust bearing का तो इससे related निमिकल को हमने solve किया आगे हम अगला पार्ट में दूसरा निमिकल देखेंगे Thank you